दोस्तों प्रणाम। आज है शरद पूर्णिमा और शरद पूर्णिमा हमारे लिए कितनी खास है और कितने इसके हमको लाभ मिलते हैं आप सोच भी नहीं सकते। मैं आज आपको चार प्रयोग ऐसे बताऊंगा जिनको शरद पूर्णिमा पर करने के बाद आपके शरीर के अंदर कितना लाभ मिलेगा। सबसे पहला, लोग अक्सर कहते हैं कि दमा दम के साथ जाता है। मैं आज आपको एक ऐसा अनुभूत प्रयोग बताऊंगा जिसको यदि आप आज कर लें तो आपको एक बार के प्रयोग से ही बहुत लाभ मिलेगा। वैसे तो इस प्रयोग को आप किसी भी पूर्णिमा पे कर सकते हैं, लेकिन शरद पूर्णिमा पर इसका लाभ बहुत विशेष है। जिन लोगों को दमा हो, बहुत ज्यादा खांसी श्वास फूलता हो, किसी महंगे से महंगे दवाई से लाभ ना मिला हो और खांस खांस कर चलने पर, सांस फूलने पर अपने आप को अक्षम लाचार महसूस करते हैं, वह लोग इस प्रयोग को जरूर करके देखें। हर गांव में, हर शहर में एक पेड़ होता है जिसका नाम है पीपल। और जब पीपल का पेड़ पुराना हो जाता है तो उस पर दाढ़ी आ जाती है। आप उस दाढ़ी को काट लें और कूट करके उसका चूर्ण बना लें। डेढ़ ग्राम इसका चूर्ण लेना है और डेढ़ ग्राम इसकी राख लेनी है। आप इसको फूंक लें हांडी में रखकर, तो जो राख मिलेगी उसकी राख डेढ़ ग्राम, यानी कि दोनों को मिलाकर के तीन ग्राम। ये तो आपकी औषधि हुई। और शरद पूर्णिमा पर पूरे दिन आप व्रत रखें। रात्रि में गाय के दूध की खीर बनाएं। खीर में आप मिश्री डालें, चीनी का प्रयोग ना करें और गाय और सिर्फ और सिर्फ देसी गाय हो तो सबसे अच्छा। इस खीर को बनाकर एक पहर यानी कि रात्रि में नौ से बारह बजे तक आप इसको चांदनी रात में रखें। जिन लोगों को डायबिटीज हो, शुगर की शिकायत हो, वह लोग इस मिश्री का प्रयोग ना करें। फीकी खीर बना करके आप चांदनी रात में कपड़ा बांधकर किसी चांदी के पात्र में रख दें और तीन घंटे बाद यह आपकी खीर आपके लिए अमृततुल्य हो जाएगी। ठीक रात्रि में बारह बजे आप खीर लें, सौ से डेढ़ सौ ग्राम जितनी आप खा सकें। उस खीर के पहले चमचे में डेढ़ ग्राम पीपल की राख और डेढ़ ग्राम पीपल का चूर्ण मिला करके उस खीर को खा लें और उसके बाद पूरी रात कुछ ना खाएं। बहुत प्यास लगने पर ही बहुत सीमित मात्रा में जल लें। आप देखेंगे एक बार के प्रयोग से आपको बहुत लाभ मिलने लगता है। ये प्रयोग वैसे तो किसी भी पूर्णिमा में कर सकते हैं, लेकिन शरद पूर्णिमा पर सबसे अच्छा इसका प्रयोग है और आपको बहुत लाभ मिलेगा। आपने देखा होगा शरद पूर्णिमा जब आती है, गर्मी विदा लेती है और सर्दी का आगमन होता है।
जेठ, आषाढ़, सावन, भादो, इसमें जो हमारा पित्त हमारे शरीर में संचय हो जाता है, इस शरद पूर्णिमा की खीर खाने से और इस शरद पूर्णिमा में हम रात्रि में चांदनी के अंदर बैठे चांद को हम निहारते रहें तो हमारे पित्त हमारे शरीर से बाहर आकर हमको शांति मिलने लगती है और हमको बहुत लाभ मिलता है। तीसरा, जिन लोगों की आंखें बहुत कमजोर हो गई हों, वैसे तो इस प्रयोग को दशहरे से लेकर के शरद पूर्णिमा तक हमको करना चाहिए, लेकिन यदि आप नहीं कर सके तो कोई दिक्कत नहीं। शरद पूर्णिमा की रात्रि में त्राटक यानी कि एक टक पंद्रह मिनट तक आप चंद्रमा को निहारते रहें तो उसकी रोशनी से जो आपकी आंखों में लाभ मिलेगा, आपकी आंखें जो डाउन जा रही हैं, आपकी स्मरण शक्ति डाउन हो रही हो, आंखों की जो मसल्स वीक पड़ रही हो, आपको धीरे-धीरे बहुत लाभ मिलेगा। साथ में चौथा प्रयोग, यदि रात्रि में आप सुई में धागा पिरोने की कोशिश करें, धागा पिरोएं, तो आपकी नेत्र ज्योति बहुत तेजी से तीव्र होने लगेगी। और साथ ही साथ जो व्यक्ति चांदनी रात में बैठता है, चांद को निहारता है, उसकी इंद्रियां जागृत होती हैं, बल शरीर में बढ़ता है और जो उसके ऑर्गन्स वीक पड़ रहे हों उनको बहुत लाभ मिलता है। दोस्तों, नित नई जानकारी हम देते ही रहते हैं, लेकिन हमारा उत्साहवर्धन करने के लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, हमारा YouTube चैनल जिसका नाम है Adarsh Ayurvedic, उसको आप जरूर फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और लोगों से भी इसको सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ इसका बेल आइकन जरूर प्रेस कराएं। दूसरे social media YouTube, Instagram, Facebook और Twitter जो कि Adarsh Ayurvedic Pharmacy के नाम से है, आप उनको भी जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।